अब हम मेन अपना काम स्टार्ट करते हैं कि जो हमें चीज़ें याद करनी पड़ेंगी। ये तो छोटी छोटी बातें थी, इनको तो हम याद कर लेंगे। अब आता है हमारा मेन काम, जो बड़े वाला हम काम करने वाले हैं। तो उसमें हम स्टेट बाय स्टेट, हर एक स्टेट के अंदर में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं सबको याद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरी में डिवाइड किया कर दिया है। तो अगर आपको ऑप्शन के अंदर में बताया गया, जैसे यहाँ पे मैंने लाइन बनाई हुई है और यहाँ पे लाइन बनी हुई है, तो ये तीन तो हमारे आएंगे जम्मू रीजन के अंदर में। जो हेमिस नेशनल पार्क है वो आएगा लद्दाख में। तो मतलब इसमें मिस्टेक नहीं करनी अगर आपको थोड़ा मतलब कंफ्यूज किया गया तो। तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर से स्टार्ट करेंगे। तो इनके अंदर में कौन कौन से नेशनल पार्क आते हैं? चार नेशनल पार्क आएंगे मेनली। तो एक आएगा Salim Ali national park, location भी आप इनकी देख सकते हो, लोकेशन बेस के ऊपर मैं थोड़ा दिमाग में पिक्चर बैठाने की कोशिश करो। दूसरा आता है डचिंगम नेशनल पार्क, फिर आता है किश्तवाड़ नेशनल पार्क, फिर आता है हेमिस नेशनल पार्क। अब इनके बारे में हम देखते हैं इनको याद कैसे करते हैं। पहले एक बार नाम इनके सुन लेते हैं, Salim Ali, Dachigam national park, Kishtwar national park, Hemis national park. तो यहाँ पे हमारे पास में सलीम अली, फर्स्ट हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है सलीम अली से। सलीम अली एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, ये न्यूक्लियर फिजिसिस्ट हुआ करते थे। और बात है ये हमारे पास में 1939 की। 1939 के अंदर में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ और वर्ल्ड वॉर के साथ साथ में न्यूक्लियर वेपन के ऊपर में रिसर्च स्टार्ट हुई। यूएस के अंदर में स्टार्ट होती है, यूएस, यूके और कनाडा तीन कंट्री मिलके यूएस के अंदर में प्रोजेक्ट मैनहट्टन के अंदर अंतर्गत न्यूक्लियर वेपन बनाना शुरू करते हैं। उधर हिटलर न्यूक्लियर वेपन बनाना स्टार्ट कर देता है। तो ये सब बना रहे होते हैं, रेस लगी होती है। यहाँ पे हमारे साइंटिस्ट सलीम अली उस प्रोजेक्ट के अंदर में शामिल हो जाते हैं और वहाँ से उस न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को इनके द्वारा चुरा लिया जाता है। और 1947 के समय India को आज़ादी मिलती है और ये वाला न्यूक्लियर वेपन तो बन चुका था। 1946 में प्रोजेक्ट मैनहट्टन खत्म हो चुका था और उन्होंने बम गिरा भी दिए थे 45 में जापान के ऊपर। तो ये वहाँ से भाग के आएंगे और यहाँ पे India के अंदर में जैसे ही वो India के अंदर में आएंगे, यूएसए जो उनकी एजेंसीज थी वो उनको पकड़ने की कोशिश करेंगे। और ये भागने के लिए कहाँ पे जाएंगे? ये जाएंगे हिमालय के अंदर में। अब बाकी वाले एरिया के अंदर में तो एसेसिबल एरिया था, तो सलीम अली भाग के चले गए हिमालय के एरिया के अंदर में। हिमालय के एरिया काफ़ी सेफ इनको महसूस हुआ। हेमिस का मतलब क्या होता है? हेमिस का मतलब होता है बर्फ। हिमालय का मतलब क्या होता है? हिम प्लस आलय। हिम मतलब बर्फ और आलय मतलब अबोड, मतलब ऐसी जगह जहाँ पे बर्फ मिलती है या बर्फ का पहाड़ आप मान सकते हो। तो हेमिस का मतलब हुआ बर्फीले वाला एरिया, ये लद्दाख वाले एरिया के अंदर है। तो ये भाग के चले गए हमारे हेमिस वाले एरिया के अंदर में। हेमिस वाले एरिया के अंदर में काफ़ी 2-3 साल तक रहे। उसके बाद में उनको वहाँ पे एक लड़की से प्यार हो जाता है। टूरिस्ट प्लेस था तो आते जाते रहते हैं उधर। और फिर उन्होंने कोशिश की कि लड़की के साथ में किस करेंगे, तो इन दोनों को प्यार हो जाएगा और ये किस करने की कोशिश करेंगे। तो किश्तवाड़, और किस करने की कोशिश करेंगे तो मतलब ये काफ़ी दो तीन साल से वहाँ थे, वहाँ पे थे, तो मतलब इन्होंने ब्रश वगैरह नहीं किया था, तो इनके मुंह से काफ़ी ज़्यादा स्मेल आ रही होती है। तो वो बोलती है कि मैं किस नहीं करूँगी क्योंकि आपके मुंह से काफ़ी ज़्यादा स्मेल आ रही है। तो ये फिर जल्दी से चिंगम निकालते हैं और अपने चिंगम मीन्स बबल गम वो निकालते हैं, अपने मुंह में डाल लेते हैं, तो डचिंगम। तो अब इसके अंदर में याद क्या करना है, सलीम अली, हेमिस, किश्तवर, डचिंगम, इनको याद करना है, स्टोरी के अंदर डालना है और स्टोरी जैसे याद करोगे आपको याद हो जाएगा। सलीम अली हेमिस के अंदर में भाग के चले गए, किस करना था और उसके लिए चिंगम इनको खाना पड़ा। तो आगे चार। अब इसके अंदर में इनके बारे में थोड़ी थोड़ी डिटेल हमें पता होनी चाहिए। ये जो बैकग्राउंड के अंदर ऑर्गेनिज्म आपको देखने को मिल रहा है काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। ये हमारा वैसे तो ये हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन मेन जो इसका हैबिटेट है वो आएगा हमारा चिंगम से रिलेटेड, चिंगम डचिंगम से रिलेटेड। पहला आया सलीम अली नेशनल पार्क। अब जो मैंने आपको बताया मतलब वो ऐसी फालतू की स्टोरी थी, ऐसा नहीं था कि ये वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन चुराने गए थे, बट जस्ट स्टोरी आपको याद करनी है। सलीम अली एक्चुअल के अंदर में ऑर्निथोलॉजिस्ट थे, मतलब ये बर्ड वॉचर थे, बर्ड के बारे में काम किया करते थे। और ये जो थे हमारे मुंबई वाले रीजन से बिलोंग करते थे और मुंबई वाले रीजन से बिलोंग करते थे। इनकी मतलब हैबिट थी बर्ड को देखना वगैरह, उनको नोटिस करना। तो फर्स्ट टाइम India के अंदर में प्रोफेशनल तरीके से किसी ने बर्ड के ऊपर उनकी लिस्ट प्रिपेयर की हो, वो सलीम अली जी के द्वारा की गई थी। इसी के लिए इनको ट्रिब्यूट देने के नाम पे सलीम अली नेशनल पार्क है इनका। उसके अलावा भरतपुर नेशनल पार्क हमें देखने को मिलेगा राजस्थान में, उसको बनाने के लिए इन्होंने हेल्प की थी। नीचे साइलेंट वैली नेशनल पार्क देखने को मिलेगा केरल के अंदर में, उसकी प्रोटेक्शन में हेल्प की थी। तो ये चीज़ें पता होने की आवश्यकता नहीं ना सलीम अली के बारे में पता होने की आवश्यकता है, जस्ट सलीम अली नेशनल पार्क। इसको सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी बोलते हैं। फॉरेस्ट का टाइप यहाँ पे कौन सा मिलेगा, अल्पाइन मिलेगा, कोनीफरस मिलेगा, मीडो मिलेगा। अब एक बात ध्यान रखो, ये आ गया हमारे पास में वेस्टर्न हिमालय, यहाँ पे आ गया हमारा ईस्टर्न हिमालय। हिमालय वाले रीजन के अंदर में किस टाइप की वेजिटेशन मिलेगी, फर्स्ट वेस्टर्न एरिया के अंदर में बारिश थोड़ी कम होती है, तो जर्नल केस के अंदर में बारिश कम होगी तो जो हमारी घास होती है काफ़ी अडेप्टेड होती है। जैसे ये बकरी दिख रही है पीछे, यहाँ पे घास है तो बकरी के लिए घास की काफ़ी आवश्यकता है, तो मीडो, मीडो मीन्स घास वाला एरिया मिलेगा। ये आपको हमारे वेस्ट एरिया में काफ़ी मिलेगा, हमारे यूके के अंदर, हिमाचल के अंदर में घास वाला एरिया मिलेगा। प्लस इनकी हाइट के अनुसार यहाँ पे कोनीफरस फॉरेस्ट मिलेंगे, तो घास घास मिलेगी, कोनीफरस फॉरेस्ट यहाँ पे मिलेंगे। और हाइट इनकी ज़्यादा है, हिमालय के अंदर में हाइट ज़्यादा है तो अल्पाइन मिलेगा, अल्पाइन, कोनीफरस, मिडो ये मिलेंगे। डेसिडस भी मिलेगा आपको वेस्ट वाले रीजन के अंदर में, लेकिन ट्रॉपिकल नहीं मिलेगा यहाँ पे, ट्रॉपिकल आपको ईस्ट के अंदर मिलेगा। ये सब चीज़ें वैसे जियोग्राफी की बुक के अंदर है, इनको ये पता हो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है अब इनके अंदर फॉरेस्ट कि अल्पाइन है, कोनीफरस है, कौन सा है, ये याद करने की आवश्यकता नहीं। आप जर्नल आपको पता होगा तो यहाँ पे अल्पाइन मिलेगा ही। अब केरल में आपको बोल दिया कि अल्पाइन फॉरेस्ट मिलेगा तो वो बेवकूफ़ी वाली बात है, वहाँ पे नहीं मिलेगा आपको, वो हमें पता है। ये हाइट के ऊपर में हमें देखने को मिलेगा। कोनीफरस भी हमें हाइट के ऊपर देखने को मिलेंगे और ठंडे इलाकों में देखने को मिलेंगे।
तो ये आपको रिपीट होगा पूरे जम्मू कश्मीर में, ये वाली चीज़ें रिपीट होंगी, यूके के अंदर में रिपीट होंगी, हिमाचल प्रदेश में कुछ हद तक रिपीट होंगी, तो वो बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये आ गया सिटी फॉरेस्ट। फिर आया डचिंगम नेशनल पार्क। इसका मतलब आ रहा है एक तो चिंगम, और डचिंगम का नाम इसीलिए रखा गया जब इसको अंग्रेजों के समय में एक रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया था, तो यहाँ से दस गाँव को डिस्प्लेस किया गया था, उसके कारण इसका नाम रख दिया डचिंगम। अभी आता है कोनीफरस फॉरेस्ट जो आपको दिख रहे हैं, तो यहाँ पे भी मिलेंगे, यहाँ पे अल्पाइन भी मिलेगा, मीडोज भी मिलेंगे, मतलब ग्रासलैंड भी यहाँ पे मिलेंगे। और यहाँ पे जो ग्रासलैंड मिलते हैं उनका नाम है नार, तो याद रखना है नार। अब बोला गया मैच करने के लिए बोला गया नार, नॉर्मल पूछ लिया कि नार इस टाइप की ग्रासलैंड, अल्पाइन ग्रासलैंड मिलता है कौन से नेशनल पार्क में मिलता है, तो आपको पता होना चाहिए। फॉरेस्ट कोनीफरस होंगे, तो ये तो कोनीफरस ही होंगे हर जगह। ट्रॉपिकल अगर आपका वर्ड आया, ट्रॉपिकल आया तो ट्रॉपिकल एक तो हमारे वेस्टर्न घाट में देखने को मिलेंगे और दूसरा हमें देखने को मिलते हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर में। नॉर्थ ईस्ट के अंदर ट्रॉपिकल भी मिलेंगे, अल्पाइन भी मिलेगा नॉर्थ ईस्ट के अंदर में, कोनीफरस भी मिल जाएगा और डेसिडियस भी मिल जाएगा। तो ये फॉरेस्ट वाले जो चीज़ें आपकी जियोग्राफी में वो कवर कर लेना। कोनीफरस आ गया, नार आ गया, लेक मिलती है यहाँ पे मरसार लेक, और मरसार लेक से हमारी रिवर फ्लो करती है डगवान रिवर। अब पहले तो आप नेशनल पार्क याद कर लो पूरे, जैसे जैसे हमने देखा, स्टोरी दिमाग के अंदर रखनी है, एक सौ चार के एक सौ चार आपको ऐसे टिप्स के ऊपर याद होंगे, ठीक है। और एनिमल मिलता है हैंगोल यहाँ पे, मतलब बकरा मिलता है ये वाला। इसके बारे में मैं सेपरेट आपको करवाऊंगा, जहाँ पे अलग अलग तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड। फिर मिलता है यहाँ पे स्नो लियोपार्ड, इसको भी मैं अलग से आपको करवाऊंगा, बस आपको याद रखना है कहाँ पे मिलता है। अब यहाँ पे इसका मतलब नहीं है सिर्फ इसी में मिलेंगे, इसमें ये मेन है, बाकी मिलते तो अलग जगह भी हैं। स्नो लियोपार्ड जैसे स्टेट एनिमल है हिमाचल प्रदेश का, तो वो तो है, लेकिन मिलता है यहाँ पे, जम्मू कश्मीर में मिलेगा, यूके में मिलेगा, हिमाचल में मिलेगा, तो पता होना चाहिए इनके बारे में कहाँ मिलेगा, वो हम सेपरेट देखेंगे इनके बारे में। फिर आया किस, किस से आया किश्तवाड़, ठीक है। तो किश्तवाड़ की अगर बात करते हैं, फॉरेस्ट सेम, मिडो होंगे, अल्पाइन होंगे, कोनीफरस सब में सेम होंगे। रिवर इसमें चेंज हो जाएगी, राइने रिवर होगी और एक किब्बर नाला होगा। नाला मतलब एक तरीके का जहाँ से जो छोटी छोटी रिवर के छोटे छोटे पार्ट जा रहे हैं, रिवोलेट्स जा रहे हैं, एक नाला टाइप, तो किब्बर नाला मिलेगा यहाँ पे और मारवा रिवर देखने को मिलेगी। तो मैच ऑफ द फॉलोइंग आपको बोल सकते हैं किश्तवाड़ नेशनल पार्क में कौन सी रिवर मिलती है, तो पता होना चाहिए। अब आया मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे हेमिस नेशनल पार्क। एक तो सबसे बड़ा नेशनल पार्क है India के अंदर में, बहुत बड़े एरिया के अंदर में, और थोड़ा डिजर्टेड काइंड का है, तो यहाँ पे मतलब उतना ज़्यादा आपको हरियाली देखने को नहीं मिलेगी। लद्दाख में है ये, तो बस कश्मीर के अंदर नहीं है, ये बात ध्यान में रखनी है। और यहाँ पे हाईएस्ट पॉपुलेशन है इसकी स्नो लियोपार्ड की, हाईएस्ट डेंसिटी है मतलब स्नो लियोपार्ड की, यहाँ पे तो ध्यान रखना है आपको, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि हाईएस्ट डेंसिटी है, मतलब एक छोटे से एरिया में काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे, तो ये बात ध्यान में रखनी है। स्नो लियोपार्ड के लिए फेमस है ये। स्नो लियोपार्ड के बारे में स्टेटस उसका वल्नरेबल है, उसको हम बाद में देखेंगे, और उसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें न्यूज़ में है, उनको हम सेपरेट देखेंगे, यहाँ पे कन्फ्यूज़न होगी, बस यहाँ पे ध्यान रखो कौन सी चीज़ कहाँ पे मिल रही है।
और ये वाला जो हमारा नेशनल पार्क होगा ये हिमालय के नॉर्थ में मिलेगा। तो हिमालय जैसे ये आ गया हमारे पास, तो ये आ गया ग्रेटर हिमालय और यहाँ से ट्रांस हिमालय स्टार्ट हो जाता है, तो ये ट्रांस हिमालय में देखने को मिलेगा हमें। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड एरिया ये, और अगर ऐसे पूरा India के अंदर में देखेंगे तो सेकेंड लार्जेस्ट आएगा ये अगर बायोस्फीयर रिजर्व को इंक्लूड करेंगे। बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में क्योंकि दो तीन national park wild life sanctuary हो सकती हैं तो बायोस्फीयर रिजर्व बड़ा होता है। उसके अलावा अगर देखेंगे तो ये हमारा सेकेंड नंबर के ऊपर आएगा। उसके अलावा थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन इसके बारे में, ये हमारा पेलियार्कटिक रियल्म के अंदर आएगा, इसके बारे में मैं बताता हूँ क्या मतलब हुआ इसका। और इसके अंदर में क्या होगा, एक और इसके नॉर्थ के अंदर में, जैसे यहाँ पे अगर हेमिस प्रेजेंट है, इसके नॉर्थ के अंदर में हमें देखने को मिलेगा चंगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहाँ पे चंगथा ट्राइब देखने को मिलती है। तो अगर आपको बोला गया कि कौन सी ट्राइब कहाँ पे मिलती है, उसमें आपको बोल दिया गया कि मालधारी ट्राइब गुजरात के अंदर मिलती है, चंगथा ट्राइब जो है जम्मू कश्मीर में मिलती है, तो पता लग जाएगा आपको और एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी याद हो गई। रिवर इंडस और मरखा रिवर यहाँ पे देखने को मिलती हैं, इसके नॉर्थ साइड के अंदर कवर करती हैं। अब मैंने इसमें बताया, एक तो आपको ये ट्रांस हिमालय में मिलेगा, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन क्वेश्चन में आ जाएंगी। तो यहाँ पे दूसरी बात बताई पेलियार्कटिक रीजन के अंदर में हमारी अर्थ को आठ एरिया जोन के अंदर डिवाइड किया गया है, बेस्ड ऑन मतलब सिमिलर काइंड की वेजिटेशन मिलती है वहाँ पे। जब कंटिनेंट आगे पीछे शिफ्ट हो रहे थे तो उस समय मतलब एक सेम काइंड का एनवायरनमेंट वहाँ पे बन जाता है। तो जैसे बायोम्स होते हैं, बड़े स्केल का बायोम आप इसको मान सकते हो, ठीक है, इसमें काफ़ी सारे छोटे छोटे बायोम्स होंगे, लेकिन यहाँ पे वेजिटेशन थोड़ी थोड़ी सिमिलरिटी देखने को मिलेगी। तो उसके अनुसार हमने टेरेस्ट्रियल वेजिटेशन के अनुसार एट पार्ट में डिवाइड किया है पूरी अर्थ को। तो अगर बोलेंगे India कौन कौन सी जोन में आता है, दो जोन में आता है India. एक आता है इंडो मलाया जोन जो रेड में दिख रही है, दूसरा पेलियार्कटिक जोन। अब यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन बनता है, नॉर्थ वाला एरिया हमारा पेलियार्कटिक में आता है, तो यहाँ पे जो हेमिस नेशनल पार्क है वो पेलियार्कटिक में आता है। काफ़ी सारे हमारे मतलब मोस्टली हमारे जितने भी होंगे वो आएंगे हमारे सदर्न साइड के अंदर में, इंडो मलाया बायो रियल्म के अंदर में, लेकिन ये वाला पेलियार्कटिक में आ रहा है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। फिर आगे हम ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क देखेंगे जो कि बिल्कुल इनके मतलब जॉइंट के ऊपर आएगा। तो अब बात कर लेते हैं हमारे प्रारंभ इनिशिएटिव की। हमारे प्रारंभ इनिशिएटिव के अंदर में आपको तीन हेडिंग्स के अंदर में, तीन कंपोनेंट्स के अंदर में कंप्लीट तरीके से कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन के लिए स्ट्रेटजी प्लस मटेरियल देखने को मिलेगा। फर्स्ट इसके अंदर में हमारी एन सी ई आर टीज़ कवर होंगी। एन सी ई आर टी के कंपोनेंट के अंदर में वीडियो लेक्चर्स होंगे, उसके साथ में आपको टेस्ट दिए जाएंगे, प्लस उसमें बेसिक आंसर राइटिंग की क्लासेस ली जाएंगी। सेकंड कंपोनेंट आता है कोर कंपोनेंट, जिसके अंदर में 500 प्लस आवर की वीडियोस प्लस हमारा मटेरियल आपको मिलेगा प्रिंटेड फॉर्म के अंदर में, सी सेट की क्लासेस मिलेंगी, और उसके लिए जो हमारे स्मॉल नंबर के टॉपिक होते हैं, जिन छोटे छोटे मार्क्स होते हैं प्रीलिम में, उनके लिए सेपरेट वीडियोज़ देखने को मिलेंगी।
नेक्स्ट कंपोनेंट जो एडवांस लेवल के ऊपर होता है, जो कि हमारे मेन से रिलेट करेगा, वहाँ पे 300 प्लस आवर की वीडियोस मिलेंगी, आंसर राइटिंग आपको देखने के लिए मिलेगा, एसेज आपको देखने को मिलेगा और इन सब के साथ में आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ इसके अंदर में इंक्लूडेड मिलेगी। और इसके ऊपर भी आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन के लिए हेल्प की जाएगी। इंटरव्यू जब आप मेंस क्लियर करोगे उसके बाद डीएएफ फॉर्म भरने के लिए मदद की जाएगी। प्लस सबसे अच्छी बात, ये वाला कोर्स हमारा हिंदी मीडियम के अंदर में भी उपलब्ध है। तो अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में जो लिंक दिए गए हैं उनके थ्रू जा सकते हो या हमारी वेबसाइट के ऊपर जाके इसको परचेज़ कर सकते हो। तो ये बात आ गई, यहाँ पे हमने इसको कवर किया। अब देखते हैं हिमाचल प्रदेश के अंदर में। तो ये बातें ध्यान में रखनी है, कैसे ध्यान में रखनी है? सलीम अली प्रोजेक्ट मैनहट्टन के अंदर में न्यूक्लियर वेपन चुरा के लेके आया और हेमिश नेशनल पार्क में छुप गया। वहाँ पे उसको लड़की पसंद आई, किस करनी थी किश्तवाड़ नेशनल पार्क, और किस करने के लिए मुँह से स्मेल आ रही थी तो चिंगम डाल दिया। तो द चिंगम, चार हमने याद कर लिए। अब याद करेंगे हिमाचल के अंदर में। हिमाचल के अंदर में कैसे याद करेंगे उनको भी देखते हैं। उससे पहले देख लो कौन कौन से हैं हिमाचल में। हिमाचल ये आ रहा है हमारे पास हिमाचल का मैप। यहाँ पे इसको अगर देखेंगे तो इनको हाथ से ड्रॉ करोगे अभी तो याद अच्छे से हो जाएंगे आपको। एक आ जाएगा Inderkilla national park, Inderkilla national park, Pin valley national park, Kheerganga national park and Simbalbara national park and great Himalayan national park. अब हिमालयन तो आप समझ लो कि हिमाचल हिमालय से रिलेटेड है, तो बर्फ़ का पहाड़ आप एक तरीके से मान सकते हो इसको, जहाँ पे बर्फीले पहाड़ हमें देखने को मिलेंगे। ये वाला जो रीजन है यहाँ पे हमें पहाड़ टाइप देखने को मिलेंगे। जो धर्मशाला वगैरह एरिया में गए होंगे तो वहाँ पे धौलाधार की पहाड़ियाँ आपको देखने को मिलेंगी, पहाड़ी एरिया है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ पे हिमालय प्रेजेंट है, ठीक है जी। इंद्रकिला, पिन वैली, खीरगंगा, सिंबलबारा। अब इसको याद करने की कोशिश करते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हमें कुछ चीज़ों को समझना पड़ेगा। फर्स्ट ग्रेट हिमालय, हिमालय की बात करते हैं, हिमाचल से इसको याद करोगे और हिमालय वाले रीजन के अंदर में ये सब आता है। तो पहली बात तो ग्रेट हिमालय, हिमालय कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश के अंदर में, तो ये हमने देख लिया। फिर आता है हमारे पास में यहाँ पे होगा इंद्र किला, ये थोड़ा गलत हो गया, भीतर किला नहीं इंद्र किला होगा यहाँ पे। किला क्या होता है? किला होता है फोर्ट। किला क्या होता है? फोर्ट। तो फोर्ट के अंदर में हिमाचल के अंदर में कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में काफ़ी फेमस किला है ये। कांगड़ा के अंदर में एक फोर्ट आता है और इस फोर्ट को बनाया गया था हमारे पास में, मतलब काफ़ी एंशिएंट टाइम के अंदर इसको बनाया गया था, कटोच डायनेस्टी के द्वारा बनाया गया था। और यहाँ पे माना जाता है कि यहाँ पे मतलब काफ़ी सारा सोना हुआ करता था। एक तो यहाँ पे अंदर मंदिर भी हुआ करते थे। दूसरा कांगड़ा के अंदर में जो फेमस हमारे पास में पीठ आता है वो आता है ब्रिजेश्वरी देवी टेम्पल। वहाँ का जो सोना वगैरह था जो चढ़ाया जाता था वो सारा सेफ्टी के लिए यहाँ पे लेके आते थे। और इस किले के अंदर में, कांगड़ा के किले में, कांगड़ा कहाँ पे? हिमाचल के अंदर में, किले के अंदर उसको स्टोर करते थे। यहाँ पे 22 बड़े बड़े कुएं हैं जो कि अभी प्रेजेंट में जाओगे तो वहाँ पे आपको दिख जाएंगे। 22 बड़े बड़े कुएं हैं, 4 मीटर वो नीचे गहरे होंगे, 2.5 मीटर का सरकमफ्रेंस होगा उनका। वो सोने जवाहरातों से भरे होते थे, मतलब पूरी सेविंग। और यहाँ पे मतलब जो भी रूलर आता था वो लूट मार करने के लिए वो काम करता रहता था। तो मोहम्मद गौरी 1009 ईस्वी, उसके बाद में खिलजी, उसके बाद में हमारा जहांगीर, मुगल डायनेस्टी के अंदर में ऑलमोस्ट सभी रूलर, उन्होंने मतलब थोड़ा थोड़ा करके लूटा यहाँ से, जो 22 हमारे पास कुएं होते थे। फिर आते जाते जो थोड़ा बहुत बचाया जा सका, ब्रिटिशर के टाइम तक 5 कुएं बचे थे, ब्रिटिशर ने उन पे हाथ साफ किया। और फिर 1905 के अंदर में यहाँ पे भूकंप आता है लगभग 7.8 रिक्टर स्केल का, और डिवास्टेशन, कंप्लीट डिवास्टेशन, यहाँ की मतलब करीब 20,000 के करीब पॉपुलेशन ख़त्म, और ये किला भी मतलब टूट जाता है। तो आपको याद करना है पहले हिमालय, दूसरा किला। किला कहाँ पे? कांगड़ा के अंदर में, याद रखोगे याद हो जाएगा ये। तो हिमालय किला। तीसरा सिंबलवारा। अब सिंबल यहाँ पे, ये जो सिंबल है, सिंबल एक पेड़ का नाम होता है, ये वाला जो आपको फूल है ये देखने को मिलता है, ऐसे इसको बोलते हैं सैम्यूल ट्री। और इसको आप याद कैसे करोगे? सैम्यूल सिंबल, जिनको पता है वो तो अच्छी बात है, जिनको नहीं पता, सैम्यूल जो है एक हमारे पास उड़ीसा के अंदर में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है सिंपलीपाल, सिंपलीपाल नेशनल पार्क। उसका नाम ही सैम्यूल के नाम के ऊपर रखा गया है, जिसको सिंबल बोला जाता है, तो इसके नाम पे रखा हुआ है। ये रेड रेड कलर का आपको फ्लावर देखने को मिलेगा, इसको खाते भी हैं, सब्जी बना लेते हैं इसकी। ऊपर से इसके अंदर में कॉटन टाइप लगता है, जैसे यहाँ पे देखेंगे इस टाइप का कॉटन टाइप होता है, और इसको रेड कॉटन, सिल्क कॉटन भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस टाइप का कॉटन होता है और उड़ता ही है काफ़ी ज़्यादा। तो एक तो सिंबल याद कर लेना, तो सिंबल से बना सिंबल बारह। उसके अलावा खीर गंगा, तो खीर बन गई, और फिर बना पिन वैली से पिन, ठीक है, तो पिन याद कर लिया। अब आपको क्या करना है, दिमाग में पिक्चर बैठाने की कोशिश करो। ये मैं यहाँ पे पिक्चर बनाऊंगा, आपको उसको दिमाग में बैठाना है और पूरा याद हो जाएगा। तो एक तो हिमालय, हिमालय के अंदर में कांगड़ा हिमालय वाले एरिया में आता है, कांगड़ा लगभग 18 किलोमीटर दूर है धर्मशाला से, ठीक, मैक्लोडगंज जहाँ पे पहाड़ियाँ आती हैं, जहाँ पे दलाई लामा रहते हैं। तो यहाँ पे किला, ठीक है, किले के पास है एक सिंबल का पेड़, रेड रेड कलर का पेड़ है, और उससे क्या हो रहा है, वाइट वाइट कलर का जो कॉटन है वो उड़ता जा रहा है, हवा से उड़ता जा रहा है। उसके नीचे पिकनिक मनाने के लिए आप आए हो और एक बड़े से कढ़ाई के अंदर में आप क्या कर रहे हो, खीर बना रहे हो। तो खीर को ऐसे खरोच खरोच के खीर बना रहे हो आप, उसमें काजू बादाम किशमिश आपने डाला हुआ है, और गलती से उसके अंदर में एक पिन गिर जाती है और वो ख़राब हो जाती है। तो कैसे याद करना है, हिमालय के अंदर में आप एक किले के पास बैठे हो, किले के पास एक सिंबल का पेड़ है और सिंबल के पेड़ के पास में आपके पास खीर है, खीर के अंदर पिन गिर गया और वो ख़राब हो गया। तो क्या याद करना है, ग्रेट हिमालय और ये इंद्र किला, किले से याद हो जाएगा, और सिंबल बारह, सिंबल का पेड़ है, खीर गंगा, खीर से याद हो जाएगा और पिन उसके अंदर गिर गया, तो इसको ध्यान रखना है। अब आगे चलते हैं, तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क है, इसके बारे में इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो बायोजियोग्राफिक रियल्म हमने देखे, 8 बायोजियोग्राफिक रियल्म हमने देखे, India दो में आता है, एक पेलियार्कटिक और दूसरा इंडो हिमालयन, तो उसकी जंक्शन के ऊपर है ये, मतलब उसमें दोनों टाइप के आ जाएंगे। तो अगर आपको बोला गया कौन सा नेशनल पार्क है और आपको बता दिए केरल का नेशनल पार्क, मध्य प्रदेश का नेशनल पार्क, तो आपको पता होगा भाई कौन से नेशनल पार्क की बात की जा रही है, हिमालय नेशनल पार्क। फॉरेस्ट होगा यहाँ पे ग्लेशियल काइंड का, मतलब थोड़ा अल्पाइन काइंड का भी मिल जाएगा, सब ट्रॉपिकल टेम्परेट काइंड की वेजिटेशन मिलेगी। अगर बोला ट्रॉपिकल तो वो नहीं मिलने वाली, वो यहाँ पे नहीं मिलेगी। ट्रॉपिकल वेजिटेशन वहाँ पे मिलेगी जहाँ पे 200 सेंटीमीटर से ऊपर बारिश होगी। तो ये थोड़ा जियोग्राफी कंसेप्ट आपको ब्रश अप करने पड़ेंगे। रिवर होती है तीर्थन रिवर, कुल्लू रिवर।
एनिमल मिलेंगे Himalayan brown bear. Brown bear जो है वो न्यूज़ के अंदर है अभी चला हुआ, तो उसको हम बाद में देखेंगे। ब्राउन बियर को, स्नो लियोपार्ड को, इनको हम देखेंगे। फिर आता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ये। वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन कौन सी हैं, कौन से बायोस्फीयर रिजर्व वर्ल्ड हेरिटेज में आएंगे, उनको हम बायोस्फीयर रिजर्व की सीरीज़ के अंदर देखेंगे। तो इसको बस देखते जाओ, वैसे बायोस्फीयर रिजर्व है, बाकी वाले फीचर याद करते जाओ। तो चलिए आगे चलते हैं। अब इसके अंदर ये मैंने आपको बता दिया, पैलियार्कटिक और इंडो मलायन जो रीजन है उसके जंक्शन के ऊपर आएगा ये, तो ये बात ध्यान में रखनी है। उसके अलावा इनमें हमें याद नहीं करना है, इनको बस नाम याद करना है इनका। तो कैसे, सिंबलवारा जो है इसके अंदर साल फॉरेस्ट होते हैं। अब ये कोई स्पेशल बात नहीं है, मतलब साल फॉरेस्ट होते हैं। साल फॉरेस्ट कैसे होते हैं, ये होते हैं मॉइस्ट डेसिडुअस और ड्राई डेसिडुअस, मतलब ऐसे फॉरेस्ट जो कि लगभग हमारे 70 से लेके 200 सेंटीमीटर तक बारिश होगी तो वहाँ पे मिलेंगे। मतलब India के अंदर में सबसे ज़्यादा मात्रा में जो मिलते हैं वो मॉइस्ट डेसिडुअस और ड्राई डेसिडुअस मिलते हैं, ठीक है, बाकी थोड़ी मात्रा में मिलते हैं। तो ये पूरे India में मिल जाएंगे, प्लस नेपाल, बांग्लादेश, भूटान हर जगह मिल जाएगा साल वाला ट्री। लेकिन ऐसे नॉर्मल याद रखना है। और साल ट्री काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो शादियों में इसके पत्ते बनते हैं, भगवान विष्णु को इसको चढ़ाया जाता है। जो जैन तीर्थंकर है, 24 जैन तीर्थंकर, उनके लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब उनकी जो एनलाइटनमेंट थी साल ट्री के नीचे ही हुई है, ठीक है। उसके अलावा जो भगवान बुद्ध हैं उनकी माता जब उनको जन्म दे रही थी तो उन्होंने साल ट्री का पत्ता पकड़ा हुआ था, तो उसके लिए ये इंपॉर्टेंट आता है। ओके, तो मतलब छोटी छोटी बातें, साल ट्री याद रखना है। और ये काम कैसे आ सकता है, काम आ सकता है टीक, साल, ये कौन से फॉरेस्ट में मिलता है, क्या ट्रॉपिकल में? नो। ये कहाँ पे मिलता है, ये मिलता है हमारे पास में moist deciduous, tropical moist deciduous के अंदर में और ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस के अंदर में। तो ये बात ध्यान में रखनी है। उसके अलावा पिन वैली, इंद्र किला एंड खीर गंगा। तो कैसे याद रखना है, ग्रेट हिमालय किला, वहां पे सिंबल का पेड़ है, सिंबल पेड़ के नीचे कढ़ाई के अंदर खीर बना रहे हैं और खीर में गिर गया पिन, तो उससे हमें याद करना है। फिर आता है नेशनल पार्क उत्तराखंड के अंदर में। अब उत्तराखंड में देखेंगे तो हमारे पास में 5 नेशनल पार्क देखने को मिलेंगे। एक है गंगोत्री, दूसरा वैली ऑफ फ्लावर, तीसरा जिम कॉर्बेट, चौथा राजाजी और गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क। तो 5 हैं, Gangotri, valley of flower, Jim Corbett, Rajaji, Govind. और ये आ गया जम्मू कश्मीर वाला रीजन, प्लस ये आ गया हिमाचल और ये आ गया हमारे पास उत्तराखंड। और इनके अंदर में हमें यहाँ पे तो हमें कोनीप्रस टाइप की वेजिटेशन मिलेगी, एल्पाइन काइंड की वेजिटेशन मिलेगी। यहाँ पे आपको थोड़ी मॉइस्ट और ड्राई डेसिडुअस मिलेगा, कोनीफरस टाइप की चीज़ें भी मिल जाएंगी यहाँ पे, और थोड़ी सी अल्पाइन का पिक्चर भी आपको देखने को मिलेगा। उत्तराखंड में भी सेम बात है, लेकिन यहाँ पे ट्रॉपिकल वेजिटेशन, ट्रॉपिकल एवरग्रीन नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि यहाँ पे रेन कम होती है। ओके, तो चलते हैं अब इनको याद कैसे करेंगे। सबसे पहले हम याद कर लेते हैं गंगोत्री नेशनल पार्क। अब गंगोत्री एक तो ये तो सबको पता है कि यूके के अंदर मिलती है, गंगा रिवर यूके से फ्लो करती है और गंगोत्री ओरिजिन है उसका। तो अगर इसको याद करना है, एक तो यूके से याद करो, याद करने के लिए आपको पता कि भगवान शिव की जो जटाएं हैं उसके अंदर में गंगा जो है विराजमान होती है। तो यहाँ पे स्टोरी इस तरीके से जाती है, मतलब मैंने स्टोरी को थोड़ा कन्फेबुलेट किया हुआ है, आगे भी मैं स्टोरी को आगे थोड़ा बहुत जोड़ूँ तोड़ूंगा, तो मतलब ऐसा बोलना कि कोई स्टोरी चेंज कर दी, वो याद करने के लिए मतलब थोड़ी बदल रहा हूँ मैं। तो स्टोरी के अंदर ऐसा होता है कि भगवान शिव की जटाओं के अंदर में गंगा माता विराजमान थी और उनको जो था भागीरथ नाम का एक राजा हुआ करता था, उसके काफ़ी सारे पूर्वज हुआ करते थे और उसके जो साठ हज़ार पूर्वज थे मतलब उनके ऊपर कर्ज थी, एक ऋषि के द्वारा कर्ज लगाई गई थी और वो क्लीन हो सकती थी अगर गंगा माता अर्थ के ऊपर आती। तो भृगु जो भागीरथ था वो तपस्या करता है और उसके बाद में वो प्रसन्न करता है, महादेव को प्रसन्न करता है कि गंगा माता को धरती पे आना पड़ेगा। अब महादेव जो हैं भगवान शिव, उसको गंगा माता को बोलेंगे कि आपको नीचे जाना पड़ेगा। अब गंगा माता बोलती है मैं तो नीचे नहीं जाने वाली। तो उनको जब परसुएट किया जाता है तो वो बोलते हैं ठीक है मैं नीचे जाऊंगी, लेकिन मुझे क्या चाहिए, आपका जो बैल है नंदी मुझे चाहिए। तो ये बोलते हैं ठीक है नंदी को लेके चले जा। तो गंगोत्री नंदी, गंगोत्री अर्थ के ऊपर आई नंदी को लेके। अब नंदी तो हमारा बैल है, बैल ने क्या किया, बैल एक वैली हुआ करती थी, वैली ऑफ फ्लावर हुआ करती थी वहाँ पे, वो वैली ऑफ फ्लावर के अंदर में चरने के लिए चला गया और वैली ऑफ फ्लावर के अंदर यहाँ पे 500 प्रकार के हमारे स्पीसीज मिलते हैं। मतलब वैली ऑफ फ्लावर बहुत ही ज़बरदस्त प्लेस है जहाँ पे मतलब आपने विजिट करना चाहिए। वहाँ पे चला गया और उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया इसने। अब यहाँ पे राजा हुआ करता था, उत्तराखंड के अंदर राजा हुआ करता था, राजा जी। राजा जी को गुस्सा आ गया कि अब ये वैली ऑफ फ्लावर के अंदर में किस तरीके से ये नंदी बैल हमारे वैली ऑफ फ्लावर में चला गया। तो इसको गुस्सा आता है और इनका एक कुत्ता था जिसका नाम था जिमी। तो जिमी उनका कुत्ता था, उसको इन्होंने भेज दिया नंदी बैल के पास में कि जा इसको खा जा। अब नंदी बैल और जिमी, कुत्ते जिमी के बीच में भयंकर फाइट शुरू होना लग गई और एक दूसरे को उठा उठा के पटके, ये काफ़ी सारी जो हमारी वैली ऑफ फ्लावर थी ये ख़राब होना शुरू हो गई। तो उस केस के अंदर में हमारे पास में यारा यूके के अंदर में पंजाब से हमारे पास में गुरु गोविंद सिंह आएंगे और ये उन दोनों को छुड़ाएंगे, नंदी बैल को साइड करेंगे और कुत्ते को, जिमी कुत्ते को साइड करेंगे और राजा को डरा धमका के पीछे भेजेंगे कि इसको चरने दो, ये भगवान का बैल है। उसके बाद में बैटल हमारी शांत हो जाएगी। तो पहले गंगा माता धरती के ऊपर आएंगी, वो शिव भगवान को बोलेंगी मुझे नंदी बैल चाहिए और बैल जो है वैली ऑफ फ्लावर के अंदर चरने के लिए चला जाएगा। राजा वहां पे गुस्सा करेंगे और अपने कुत्ते जिमी को भेजेंगे। उनकी फाइट को प्रिवेंट करने के लिए पंजाब से गुरु गोविंद सिंह को आना पड़ता है उनको बचाने के लिए। तो इस केस के अंदर में Gangotri, Nanda Devi, valley of flower, Rajaji, Jim Corbett और गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क। तो ये हमने याद कर लिया, यहाँ से आप ध्यान में रखना स्टोरी को। अब इस केस के अंदर में फर्स्ट आता है Gangotri national park. Gangotri national park के अंदर में कोनिफरस फॉरेस्ट मिलेंगे, सेम जैसे जम्मू कश्मीर में मिल रहे हैं उस टाइप की यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे भी मीडो देखने को मिलेंगे, अल्पाइन मतलब एक तो ठंडे इलाके के अंदर में हमें अल्पाइन देखने को मिलते हैं, ओके, कोनिफरस थोड़े हाइट में देखने को मिलते हैं। तो जिस तरीके से हमारी वेस्टर्न जो हमारा हिमालय है वहाँ पे आपको थोड़े थोड़े डेसिडुअस काइंड के मिल जाएंगे, मॉइस्ट भी मिलेंगे, फिर ऊपर थोड़ा सा मतलब हाइट जैसे आप इंक्रीज करोगे तो कोनिफरस मिल जाएंगे, थोड़ा सा ऊपर और आप जाओगे जैसे तीन हज़ार मीटर से ऊपर आप चले गए तो वहाँ पे आपको मिलेंगे एल्पाइन, एल्पाइन वाला एरिया आ जाएगा जो कि नीचे साउथ में नहीं आएगा, साउथ में इतनी हाइट ही नहीं होती।
अल्पाइन वाला एरिया आएगा और मीडोज होंगे, मतलब घास के बड़े बड़े मैदान देखने को मिलेंगे। तो उत्तराखंड में बुग्याल नामक एक घास का मैदान है, ठीक है। तो और ग्लेशियर तो हैं यहाँ, यहाँ पे तभी रिवर निकल रही है, वो तो हमें पता है। तो गौमुख ग्लेशियर है जहाँ से गंगा का ओरिजिन होता है। एक नियोंग, नीलोंग वैली है यहाँ पे, मतलब जो कोल्ड डिजर्ट है, मतलब ठंडा है काफ़ी ज़्यादा। डिजर्ट का मतलब होता है जहाँ पे प्रेसिपिटेशन काफ़ी कम होती है, 25 सेंटीमीटर से कम होती है और बंजर टाइप का हो जाता है वो। तो वो ठंडा भी हो सकता है, गर्म भी हो सकता है। तो ये ठंडा टाइप का इलाका है, डिजर्ट है, ज़्यादा इसमें वेजिटेशन नहीं होगी। एनिमल सेम जो हमारे इस एरिया के अंदर मिल रहे हैं, स्नो लियोपार्ड हर जगह मिलेगा। जब भी किसी ऑर्गेनिज्म का मैं नाम लूँगा तो ऐसा नहीं सिर्फ वहीं पे मिलेगा, अब ऐसा तो कभी भी नहीं होता कि वो वहीं पे मिलेगा, उसकी तो अपनी मर्जी है, वो तो आगे पीछे जा सकता है। ब्राउन बियर देखने को मिलेगा यहाँ पे, ब्लैक बियर देखने को मिलेगा। और रिवर भागीरथी रिवर, ध्यान में रखना है, गंगोत्री से भागीरथी रिवर, इनको कनेक्ट करते रहना। फिर आता है Nanda Devi national park, Nanda Devi second number के ऊपर नंदी को लेके आए। यहाँ पे नंदा देवी पीक है, ये बात ध्यान रखनी, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसको हम बायोस्फीयर रिजर्व में रिविजिट करेंगे कि कौन कौन सी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। रिवर ऋषिगंगा, रिवर ऋषिगंगा याद करना है। न्यूज़ के अंदर था ये नेशनल पार्क, क्यों? 2021 के अंदर में फ्लड आए। ऋषि गंगा जो रिवर है वो ट्रिब्यूटरी है किसकी? धौली गंगा की। तो हमारे पास में यहाँ पे फ्लड आया ऋषि गंगा में, जो धौली गंगा में भी फिर क्योंकि ये उसकी ट्रिब्यूटरी है उसमें भी प्रॉब्लम क्रिएट हुई। फिर हमारे दो हाइड्रो पावर प्लांट वो बह के चले गए, कुछ लोगों की डेथ हो जाती है इसके अंदर में। तो ध्यान में रखना है, नंदा देवी इंपॉर्टेंट है। फिर आता है वैली ऑफ फ्लावर। अब वैली ऑफ फ्लावर तो आप बोल सकते हो एक तो नॉर्मल केस के अंदर में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ज़िंदगी में वैली ऑफ फ्लावर नहीं देखा तो मतलब आपने कुछ भी नहीं देखा, तो, तो आपको मतलब खुदकुशी कर लेनी चाहिए। इतनी ज़्यादा ब्यूटीफुल हमें एरिया देखने को मिलता है, उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। प्लस जैसे हमने यहाँ पे वेजिटेशन देखी, कैसी काफ़ी हाइट पे होगी, मतलब ये वैली हमारे पास में लगभग आप मान सकते हो कि 3200 मीटर के ऊपर है, ठंडे इलाके के अंदर है। और यहाँ पे वैलियाँ देखने को मिलेंगी, ऐसे ऊपर हिमालय रीजन के, के अंदर में वैलीज ज़्यादा देखने को मिलेंगी। वैलीज तो मतलब कहीं भी हो जाएंगी, लेकिन वैलीज के अंदर फ्लावर देखने को मिलेंगे। यहाँ पे ब्यूटीफुल ग्रास लैंड होंगे, यहाँ पे काफ़ी मिलेंगे। ऊपर हमारे जम्मू कश्मीर में काफ़ी देखने को मिलेंगे, तभी मतलब हिमालय को स्वर्ग बोला जाता है धरती के ऊपर। तो यहाँ पे जाओगे वैली के अंदर में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल जगह है। यहाँ पे 500 प्रजातियाँ मिलेंगी आपको, वेरियस प्रजातियाँ फूलों की, और फूल भी मतलब हर एक सीज़न के अनुसार चेंज होते रहते हैं और मतलब काफ़ी अच्छी देखने को लगती है ये। और इसके अंदर में रिवर पशुपति रिवर फ्लो करेगी। और एल्पाइन मीडो है, एल्पाइन मैंने बता दिया कि हाइट के ऊपर मिलने वाले आपको फॉरेस्ट टाइप, उसको एल्पाइन बोलेंगे। मीडो मतलब ग्रासलैंड, तो ग्रासलैंड है उसमें फूल देखने को मिलेंगे बहुत ही अच्छे प्यारे प्यारे, ठीक है, तो वो आता है। और यहाँ पे मिलेगा एशियाटिक ब्लैक बियर, ठीक है, तो इसका नाम याद रखना। इंपॉर्टेंट जो भी हमारे ऑर्गेनिज्म इंपॉर्टेंट होंगे उनको मैं सेपरेटली करवाऊंगा, तब उनको यहाँ पे जोड़ के देख सकते हो। अभी करवाऊंगा इनको तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। अभी सिर्फ एक काम है, नेशनल पार्क के नाम याद करो, इसको भी आप छोड़ सकते हो, सेकंड रीडिंग में आना इसके ऊपर, सिर्फ नाम याद करो, वो आपका मेन काम होना चाहिए। फिर आ गया राजा जी, राजा जी नेशनल पार्क इसके नाम के ऊपर है, राजगोपालाचारी, जो कि हमारे सेकेंड गवर्नर जर्नल हैं इंडिपेंडेंट India के। फर्स्ट माउंटबेटन, सेकंड आगे राजा जी, तो उनका नाम आपको याद रखना है। फर्स्ट भारत रत्न किसको मिला था? राजगोपालाचारी को। तो राजा जी आगे वहाँ से गंगा रिवर फ्लो करती है यहाँ पे। जिम कॉर्बेट, इसका नाम याद रखना है, ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है ये। पहले इसको हैली नेशनल पार्क भी बोलते थे। और फर्स्ट प्रोजेक्ट है, जब प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था तो फर्स्ट नेशनल पार्क जिसको टाइगर रिजर्व में कन्वर्ट किया था। तो ध्यान रखो, छोटी प्रोटेक्शन होगी तो वाइल्ड लाइफ रिजर्व, ठीक है, बड़ी प्रोटेक्शन होगी उसको तो उसको नेशनल पार्क बोलेंगे। और जो प्रोजेक्ट टाइगर है ये रिसेंट वाला इनिशिएटिव है, तो इसके कारण जो हमारे पहले से मतलब प्रोटेक्टेड है, मतलब जैसे इस नेशनल पार्क में टाइगर मिलेंगे तो ये क्या बोलेंगे, इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर देते हैं सिर्फ इस वाले पोर्शन को। या ये क्या बोल सकते हैं कि ये वाली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये टाइगर रिजर्व है, इन दोनों में टाइगर मिलते हैं और वो एक दूसरे एरिया में जाते हैं, तो इसको टाइगर रिजर्व बोल दिया। तो टाइगर रिजर्व बड़ा भी हो सकता है हमारे पास में नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से, या एक नेशनल पार्क का छोटा हिस्सा भी हो सकता है। ओके, तो ये बात ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइगर और प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया। मॉइस्ट डेसिडस काइंड के फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे, और यहाँ पे एक वैली टाइप मिलेगी, पतली दून जिसको बोला जाएगा, रामगंगा रिवर यहाँ पे देखने को मिलेगी। और एक और बात इसके बारे में जो आगे लिखी होगी मैंने स्लाइड में, यहाँ पे जो टाइगर की डेंसिटी है वो हाईएस्ट है। स्नो लियोपार्ड की कहाँ पे है? हेमिस नेशनल पार्क में। जिम कॉर्बेट में ये वाली है। अब इसका नाम जिम कॉर्बेट क्यों है? पहली बात तो यहाँ ये वाला एरिया कहाँ पे आ रहा है, जो हमारा बद्रीनाथ केदारनाथ वाला एरिया है, यहाँ पे टाइगर हुआ करते थे, बंगाल टाइगर अभी भी है, मतलब तभी इसको टाइगर रिजर्व बनाया गया है। लेकिन जो टाइगर थे, जो भी मतलब पिलग्रिमेज के लिए लोग जाया करते थे, उनको वो खाया करते थे, तो लगभग हज़ार बारह सौ लोगों को वो खा गए थे। तो जिम कॉर्बेट जो था ब्रिटिश कर्नल हुआ करता था, आर्मी के अंदर हुआ करता था। इसका बस एक ही काम बोला गया था इसको कि आप जाओ और टाइगर को मारो। तो ये फुट के ऊपर जाया करता था नंगे पैरों, इसने काफ़ी सारे टाइगर मारे हुए हैं मतलब उस एरिया में, तो मतलब लोगों को बचाया हुआ एक तरीके से ये मान सकते हो। और इसको मज़ा भी आता था, और एक कंजर्वेशनिस्ट भी था, मतलब ये बोल रहा था कि कंजर्व करो, तो इसने फोर्स किया कि भाई इसको कंजर्व किया जाए। 1936 में इसने बोला कि ये जो टाइगर है इनके मतलब थोड़ी सी सेपरेशन इनको रखो, थोड़े से मतलब सभी को मारने लगोगे तो बचेगा क्या वहाँ पे। तो इन्होंने बोला चलो इसको डिक्लेयर कर दो। उस समय उत्तराखंड यूपी वाले एरिया का पार्ट था, तो यूपी के अंदर में गवर्नर जो था उसका नाम था हैली, तो उसके नाम के ऊपर इसका नाम रख दिया। बाद में आज़ादी मिलती है 1957 के अंदर में नेहरू जी के द्वारा जिम कॉर्बेट को ट्रिब्यूट देने के लिए इसका नाम बदल देते हैं, तो इसका नाम है Jim Corbett, first national park है India का। बात ध्यान में रखनी है। फिर आता है गोविंद पशु विहार, गुरु गोविंद से नाम से याद करोगे। और गोविंद वल्लभ पंत फ्रीडम फाइटर है हमारे। कांग्रेस की गवर्नमेंट बनती है हमारे पास में 1937 में, 1937 से 39 तक ये हमारे यूपी के चीफ मिनिस्टर रहेंगे। उसके बाद में होम मिनिस्टर होंगे India के अंदर में 1955 से लेके 1961 तक। तो गोविंद वल्लभ पंत उनके नाम के ऊपर है ये। स्नो लियोपार्ड जो प्रोजेक्ट था यहाँ पे चलाया गया था फर्स्ट टाइम, तो टाइगर रिजर्व चलाया गया था जिम कॉर्बेट में। जिम कॉर्बेट में हाईएस्ट डेंसिटी है टाइगर्स की। स्नो लियोपार्ड प्रोजेक्ट फर्स्ट चलाया गया था इस वाले नेशनल पार्क में। मिलता क्या यहाँ पे? बियर्ड वल्चर, वल्चर मिलेगा जिसकी दाढ़ी होगी, और हिमालयन मस्क डियर। डियर की अगर बात करते हैं, ये हिरन की बात करेंगे, नाइन स्पीसीज मिलती हैं डियर की, इंपॉर्टेंट है वो, उनको हम देखेंगे जब हम सेपरेट देखेंगे। तो ये हिमालयन मस्क डियर है, 2020 में इसमें क्वेश्चन आया था, टफ था वो, जिसको वाइट बेलिड मस्क डियर भी बोलते हैं। तो एक ये वाला होता है, अलग अलग प्रकार के होते हैं इसमें, जैसे बारहसिंगा वो भी डियर होता है, उसको स्वैम्प डियर बोलते हैं, तो उनको हम बाद में देखेंगे। यहाँ पे हर की दून एक वैली है, वैली का मतलब ऐसे दो माउंटेन होंगे उनके बीच के एरिया, इस टाइप की वैली है जिसके जो उसको सराउंड किया जाता है, मतलब उसमें क्या होंगे, बुग्याल ग्रासलैंड हमें देखने को मिलेंगे। अगर आपको बोला गया नार, ये ग्रासलैंड कौन से पार्क में मिलते हैं, तो कौन से पार्क में मिलते हैं वो आपको बताना है। बुग्याल कौन से पार्क में मिलते हैं ये भी आपको बताना है। प्लस इसके साथ में एक और जो इन्फॉर्मेशन आपको बतानी है, India के अंदर में कौन सा रूलर था जिसने इस टाइप का थोड़ा बहुत कंसेप्ट लेके आया था, वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी टाइप का कंसेप्ट कि आपको बचाना है, जो हमारे ऑर्गेनिज्म होंगे उनको बचाया जाएगा, तो वो आपको बताना है, मतलब कौन सा, किसकी बात की जा रही है, कोई रूलर था India में, मेडिवल में या एंशियंट टाइम में, कोई भी हो सकता है। तीन चीज़ें, नार ग्रासलैंड कहाँ पे, कौन से नेशनल पार्क में, बुग्याल कहाँ पे मिलेगा, बुग्याल तो आपको पता लग ही गया, और दूसरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उसके बारे में। तो यहाँ पे ख़त्म होता है ये वाला हमारा उत्तराखंड। याद कैसे करेंगे, जे एंड के में कैसे याद किया, सलीम अली भाग के चला गया कहाँ पे, हेमिस नेशनल पार्क में। हेमिस नेशनल पार्क में किस कर रहा था, किश्तवर, और चिंगम उसको खाना पड़ा, द चिंगम। अगर याद करना है हिमाचल को तो ग्रेट हिमालय, वहाँ पे इंद्र किला, इंद्र किला में सिंबलवारा का पेड़, नीचे कढ़ाई के अंदर खीर गंगा पक रही है, उसमें पिन वैली गिर गई, तो पिन वैली नेशनल पार्क। यहाँ पे गंगा माता उसको तपस्या से, भागीरथ उनको तपस्या से बुलाने की कोशिश करता है, नीचे आते आते वो बोलते हैं नंदी को साथ लेके जाऊंगी, तो नंदा देवी नेशनल पार्क, और नंदी जो है घुस जाएगा वैली ऑफ फ्लावर के अंदर में। वैली ऑफ फ्लावर में घुसेगा तो राजा जी को गुस्सा आएगा और वो अपने जिम कॉर्बेट कुत्ते को भेजेंगे, और जिम जिम कॉर्बेट और नंदा देवी की फाइट वैली ऑफ फ्लावर में स्टार्ट होगी, उनको बचाने के लिए गुरु गोविंद सिंह आएंगे। तीनों याद, यही आपका काम है। इससे मतलब थोड़ा बहुत आपका जो नेशनल पार्क है वो तो आपकी अच्छे से बन जाएंगे। अब इसी के साथ में हम टाइगर रिजर्व भी देखते चलेंगे। क्यों पूछा जा सकता है आपसे इनमें से कौन सा नेशनल पार्क है जो टाइगर रिजर्व भी है, इस टाइप का क्वेश्चन हमें देखने को मिला है। प्लस टाइगर रिजर्व कौन से एरिया में कौन सा आता है वो भी पता होना चाहिए। इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, 51 टाइगर रिजर्व है, 30 उनमें से हमारे नेशनल पार्क के साथ कॉमन है, तो मतलब आपको 21 के नाम याद करने हैं, तो ईजी काम है। अभी क्या करो, टाइगर रिजर्व मत याद करो, नेशनल पार्क जो भी करवा रहे हैं उनको याद कर लो। तो उत्तराखंड में क्या है, जिम कॉर्बेट और राजा जी, तो याद रखना है ये नेशनल पार्क भी है, टाइगर रिजर्व भी है। अभी इनको ना याद करो, नेशनल पार्क याद कर लो पूरे 104, बड़े आराम से हो जाएंगे। उसके बाद में फिर इनको याद करेंगे। उत्तर प्रदेश में एक है अमरगढ़, कई बार अमरगढ़ को जोड़ा भी नहीं जाता टाइगर रिजर्व में, क्योंकि ये जिम कॉर्बेट का पार्ट है जो मतलब उत्तर प्रदेश के, जैसे ये उत्तराखंड है तो यहाँ पे मतलब ये मैच कर जाते हैं, तो अमरगढ़ इसका नाम है। ऊपर से दूसरा आता है दुधवा टाइगर रिजर्व जो नेशनल पार्क भी है, और एक पीलीभीत टाइगर रिजर्व।
तो इनको आपको ध्यान में रखना है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, इनके नाम बाद में याद करना, 51 होंगे, 30 पहले से मतलब याद होंगे आपको जब इनको याद करेंगे। अब आता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक नेशनल पार्क आता है जिसका नाम है दुधवा नेशनल पार्क। अब दुधवा नेशनल पार्क को कैसे याद करेंगे? दूध, कौन दूध देता है? गाय। उत्तर प्रदेश का सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ को क्या पसंद है? गाय। तो याद करो, मतलब इस तरीके से याद करो, योगी आदित्यनाथ जो है गाय से दूध निकाल रहा है, तो आ गया दूधवा, दूधवा निकाल रहा है, तो ये आ गया। इसके अलावा आपको थोड़ा सा मतलब इसके अंदर में दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं जिनका नाम आपको याद करना है। पहले ये देख लो, दुधवा नेशनल पार्क, ये हमारा बॉर्डर के ऊपर है, नेपाल के बॉर्डर के ऊपर, तो इंटरनेशनल एरिया के अंदर में आ जाएगा ये, ठीक है, मतलब सबसे नज़दीक आ जाएगा किसी भी दूसरी कंट्री के बॉर्डर के साथ। तो एक बात ये ध्यान रख लो। और इसमें दुधवा नेशनल पार्क एक तो मतलब ये तेराई रीजन में आएगा, ये हिमालय का तेराई रीजन है, यहाँ से रिवर वगैरह आती हैं, तो यहाँ पे मतलब स्वैम्प टाइप का एनवायरनमेंट होता है, दलदली टाइप का एक एनवायरनमेंट होता है, ठीक है, और ग्रास लैंड और काफ़ी मतलब मार्शी टाइप का एरिया होगा। ये पूरा ही यूपी वाला ऊपर ऊपर लेके पूरा मतलब आप ले लोगे, यहाँ पे असम तक चले जाओगे, ये इसी टाइप का एरिया आपको देखने को मिलेगा। और ये इंडो नेपाल बॉर्डर के ऊपर है। इसके साथ साथ में हमारी किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और कैटरीना घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी देखने को मिलती है। एनिमल मिलता है यहाँ पे स्वैम्प डियर, मतलब बारहसिंगा, उसके बारे में हम आगे देखेंगे। राइनोसेरस मिलता है और एलिफेंट मिलता है। एलिफेंट हमारे पूरे India में ही मिल जाएगा, बस नॉर्थ में नहीं मिलेगा, मतलब जम्मू कश्मीर में नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। बाकी नॉर्मल नॉर्मल मिल जाएगा, हिमाचल और इन एरिया में थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन नीचे वाले एरिया में तो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इनके नाम याद करने, पहले ही दूधवा कैसे याद करेंगे, योगी आदित्यनाथ से याद हो जाएगा। फिर किशनपुर कैसे याद करोगे, कैटरीना घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कैसे याद करोगे, इनको भी साथ में योगी आदित्यनाथ के साथ में ही जोड़ देंगे। योगी आदित्यनाथ दूध निकाल रहे हैं तो दूधवा नेशनल पार्क कहाँ पे, यूपी में। किशनपुर को निकालेंगे भगवान श्री कृष्ण से, वो भी गाय से रिलेट कर लेंगे, वो भी दूध निकाल रहे हैं तो किशनपुर, किशनपुर पूछ लिया तो भगवान का नाम है तो उसी से मतलब उनको गाय काफ़ी प्रिय थी, उससे आ गया। उसके बाद में कैटरीना घाट, कैटरीना कैफ से आ जाएगा। ये हमारे पास में कैटरीना कैफ, ये अक्षय कुमार, ये दूध निकाल रहा है, और ये कैटरीना कैफ जिसने मूवी देखी है उसके लिए तो ईजी होगा, कैटरीना कैफ याद कर लो। तो क्या हो रहा है, गाय का दूध निकाल रहा है, कौन कौन, एक गाय का दूध निकाल रहा है योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ जी हमारे यूपी के चीफ मिनिस्टर, तो यूपी के अंदर दुधवा नेशनल पार्क। किशनगढ़, किशनगढ़ भी आ जाएगा हमारे पास में यूपी के अंदर में, वो भी हमारे भगवान श्री कृष्ण वो निकाल रहे हैं। और ऊपर से कैटरीना कैफ, कैटरीना कैफ भी दूध निकाल रही है। तो दूधवा से याद कर लोगे आप पूरा यहाँ पे क्या क्या मिलता है, ओके। और ये भी हमने देख लिया इनके बारे में। और यहाँ पे साथ में स्वैम्प डियर है, स्वैम्प डियर को बारासिंगा भी बोलते हैं। मेनली ये कान्हा के अंदर में इसको मतलब मास्कोट की तरह प्रेजेंट किया गया है, और ये स्टेट एनिमल है मध्य प्रदेश का। तो इसलिए क्वेश्चन आया था इसके ऊपर कि कौन से नेशनल पार्क में, वहाँ पे कान्हा नेशनल पार्क थी फर्स्ट ऑप्शन, वो हमें लगानी थी। तो ये एमपी में भी मिलेगा, ये हमें ऊपर वाले एरिया के अंदर में मिलेगा, ये आप देख सकते हो कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। और ये India से बाहर भी चला जाएगा, मतलब पाकिस्तान में भी मिलेगा ये।
और इसका स्टेटस होगा वल्नरेबल। तो ये बातें हमें ध्यान में रखनी है। हमारे जो डियर है उसकी नाइन स्पीसीज मिलती हैं, उसमें से एक स्पीसीज है ये, ठीक है। तो इसको हमें ध्यान में रखना है। तो ये वाला जो है यहाँ पे प्रेजेंट स्टेटस के अंदर में बांग्लादेश और पाकिस्तान से एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। अदरवाइज़ ये वाला मतलब थोड़ी डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा पुराना होगा ये, इसके अंदर पाकिस्तान और बांग्लादेश में भी दिखाया हुआ है। तो ये बात थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब इसके बाद ये लास्ट वाला होगा क्योंकि काफ़ी टाइम हमारा हो चुका है, तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे, लेकिन लास्ट को कर लेते हैं। लास्ट हमारा नेशनल पार्क आता है बिहार के अंदर में। बिहार के अंदर में भी ये यूपी के बॉर्डर के साथ में, ये यूपी के बॉर्डर के साथ में हमें देखने को मिलता है। कौन सा? वाल्मीकि नेशनल पार्क। कौन सा नेशनल पार्क? वाल्मीकि। यहाँ पे ये वाल्मीकि की पिक्चर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो वाल्मीकि नेशनल पार्क है, हाँ, इसकी जो नॉर्मल हाथ से बनाई हुई पिक्चर नहीं है, लेकिन यहाँ से हमें पता लग रहा है ये यूपी के अंदर आ रहा है, ठीक है। ये ऊपर हमारे पास में नेपाल आ रहा है और यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा ऊपर। तो ये कौन सा एरिया है? ये भी तेराई वाली बेल्ट है, स्वैम्पी स्वैम्पी काइंड का होगा, जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा स्वैम्प पीछे आपको, ठीक है, वैसी वेजिटेशन होगी। और वाल्मीकि से याद करोगे, वाल्मीकि से कैसे याद करोगे? वाल्मीकि ऋषि हुआ करते थे, उनके बारे में स्टोरी मानी जाती है कि वो डकैत हुआ करते थे। अलग अलग स्टोरीज हैं, लेकिन वो डकैत हुआ करते थे और वो लूटा करते थे लोगों को। तो एक बार जो थे ऋषि नारद वहाँ से क्रॉस करते हैं, मतलब एक ऋषि वहाँ से क्रॉस करता है और वो उनको लूटने के लिए चले जाते हैं। तो ये पूछते हैं उसको, मतलब क्यों ये मार कुटाई क्यों कर रहे हो, थोड़ा मतलब अच्छा काम करो आप। तो ये बोलता कि मैं डाकू हूँ, मुझे ज़्यादा मतलब ये चीज़ें समझ नहीं आती। तो ये बोलता कि राम का नाम लो। ये बोलता है कि ये नाम नहीं लिए जाते, मैं से राम रोम के नाम नहीं लिए जा सकते, मैं मार काट में विश्वास रखता हूँ। तो साधु के द्वारा इसको बोला जाएगा, ऋषि वाल्मीकि को बोला जाएगा कि आप मरा मरा बोलो फिर, तो उसको बोलो। तो अब ये जो थे जाते हैं और बैठते हैं वहाँ पे, मरा मरा करने लगते हैं। तो मरा मरा करते करते जैसे जैसे आप मरा मरा बोलोगे तो राम तो आ ही जाता है। अब ये इतने ज़्यादा एनग्रॉस हो जाते हैं उसके अंदर में कि एक जो मक्खियाँ नहीं सॉरी आंट्स होती हैं, चींटियाँ जो होती हैं, उनका एक पूरी हिल बन जाती है इनके ऊपर, और उस हिल को बोला जाता है वाल्मीका, वाल्मीका। तो इसीलिए इनका नाम जो है बदल के वाल्मीकि रख दिया गया बाद में। और ये हमारे आदि कवि इनको माना जाता है और मतलब ज़बरदस्त जिसको बोला जा सकता है, रामायण इनके द्वारा लिखी गई है। तो उससे हमें याद करना है। ऑल्दो ये हमारे बिहार से बिलोंग नहीं करते, लेकिन मैं वो आपको बताऊंगा नहीं कहाँ से बिलोंग करते हैं, उससे आपको कन्फ्यूज़न होगी कहाँ से इसको रिलेट करना है। तो आप वाल्मीकि ऋषि को बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट से रिलेट कर लो। चंपारण आपने सुना होगा गांधी जी के नाम से, चंपारण से वाल्मीकि जी को रिलेट कर लो और बिहार में रिलेट कर लो, ओके। और इसके अंदर में वाल्मीकि नेशनल पार्क में ये हमारा टाइगर रिजर्व भी है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। तो अगर आपको पूछा गया वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है तो वो आपको पता लग जाएगा, वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट के अंदर है ये। तो वाल्मीकि ऋषि चंपारण से याद कर लेना आप, ठीक है। और गंडक रिवर फ्लो करती है इसके अंदर में, और बैसना लोटन इसको बोला जाता है वहाँ पे।
लोकल फॉर्मल नेम के अंदर में तो आपको कोई भी नेम पूछा जा सकता है। और नॉर्थ एरिया में काफ़ी बड़ा ग्रासलैंड है ये, मतलब बहुत बड़े एकड़ में फैला हुआ है ये। और यहाँ पे ट्राइब मिलती है एक थारू, तो याद रखना है, ये आपको याद रखना पड़ेगा कौन सी ट्राइब कहाँ पे मिलती है, ठीक है, कौन सी मालधारी ट्राइब आपको ट्राइब आपको कहाँ पे मिलेगी, टोडा कहाँ पे मिलेगी, इस टाइप के मतलब छोटे छोटे क्वेश्चन बन सकते हैं। ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट हमारे पास है हरियाणा के नेशनल पार्क, उसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो अच्छे से आप इनको स्टडी करो और नेशनल पार्क के नाम तो मतलब आपको याद होने चाहिए टिप्स के ऊपर में, जितनी भी स्टोरी हमने डिस्कस की उसके अनुसार नेशनल पार्क अच्छे से याद करने हैं और अपने अच्छे अच्छे नंबर स्कोर करने हैं। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए, कोरोना के अंदर में अच्छे से अपनी प्रोटेक्शन कीजिए। धन्यवाद।